नमस्कार दोस्तों, मैं Vijay Kasana digital free shiksha के YouTube Channel पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, युवाओं को बड़ा झटका हम कह सकते हैं, भर्ती प्रक्रिया में बदलाव कर दिया गया है। आयोग ने अचानक अपना Pattern बदला है कि कैसे अब ये भर्ती आगे बढ़ेगी। तो साथियों, ये बड़ी अपडेट थी जो आपके साथ शेयर करनी थी। और इससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि हरियाणा का एकमात्र विश्वसनीय चैनल जो सभी प्रकार की भर्तियों से रिलेटेड जानकारी आप तक रेगुलर पहुंचाता रहता है। तो चलिए आप देख लेते हैं क्या बड़ी अपडेट है। ये देख सकते हैं साथियों, आयोग ने बदला Pattern, अभ्यर्थियों की बढ़ेगी मुश्किलें, चार और भर्तियों में होगा स्क्रीनिंग टेस्ट, पच्चीस फीसदी होगी कट ऑफ। साथियों, प्रोसेस ही बदल दिया गया है। क्या प्रोसेस रहने वाला है इन भर्तियों के अंदर, पूरी इन्फॉर्मेशन आपको विस्तार से बताते हैं। साथियों, जो पहला पेपर होगा, दो एग्जाम लिए जाएंगे। एक तो पहला पेपर दो घंटे का स्क्रीनिंग टेस्ट होगा, जिसमें सौ विकल्पीय प्रश्न यानी कि ऑप्शन वाले क्वेश्चन आएंगे। अस्सी प्रतिशत सिलेबस है वो सब्जेक्ट से संबंधित होगा, बाकी सामान्य ज्ञान, रीजनिंग, इतिहास, भूगोल, राजनीति, इकोनॉमिक्स और हरियाणा के कल्चर से संबंधित हो गए। इस पेपर में पच्चीस प्रतिशत कट ऑफ रहेगी। मेरिट के आधार पर कुल पदों के चार गुना को सब्जेक्ट टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। यानी कि साथियों, दूसरा एग्जाम है वो सिर्फ और सिर्फ चार गुना कैंडिडेट ही दे पाएंगे, यानी कि सीईटी वाला फॉर्मूला यहाँ भी लागू कर दिया गया है। दूसरा साथियों, जो सब्जेक्ट टेस्ट होगा इसमें तीन घंटे में डेढ़ सौ अंकों का सब्जेक्टिव पेपर होगा, इसकी कट ऑफ पैंतीस परसेंट रहेगी। इसके अलावा इंटरव्यू भी है, क्योंकि ये HPSC की भर्ती है और इस भर्ती में साथियों आपको पता है जो क्लास वन और क्लास टू अफसर बनने की चाह रखने वाले युवा हैं वो भाग लेते हैं। अभ्यर्थी आवेदन जमा कराने के साथ ही सिलेबस के आधार पर तैयारी में जुट जाते हैं। ऐसे में पुराने Pattern पर तैयारी कर रहे युवाओं को अब नया Pattern अपनाना होगा। पंचायत विभाग ने एसडी की भर्ती नवंबर दो हज़ार बाईस में निकाली थी। साथियों, पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड में साइंटिस्ट ग्रुप बी की भर्ती के लिए मई में आवेदन मा-, मांगे गए थे। तो साथियों, काफ़ी दिनों से इन भर्तियों का आवेदन जारी हो चुका था, लेकिन इनका जो Pattern है वो अब अचानक बदला गया है। अब साथियों, इन कैंडिडेटों को दोबारा से इस Pattern के आधार पर तैयारी करनी होगी। तो ये युवाओं के लिए परेशानी तो है। आखिर सरकार अपना Pattern बदल देती है एक नोटिस निकालकर, पिसना तो युवाओं को पड़ता है। उनको क्या पता है कि कितने दिन से कोई युवा तैयारी कर रहा है और अब अगर अचानक Pattern बदलते हो, या तो आपको एडवर्टाइजमेंट जब निकाली गई थी उसी समय ये Pattern बदलना था, अब अचानक जब Pattern बदला जाता है तो आखिर युवाओं के ऊपर कितनी जो तैयारी साथियों इतने दिन से कर रहे थे, अब उस तैयारी में बदलाव करना होगा और एक नए प्रोसेस के तहत तैयारी करनी होगी। तो परेशानी तो युवाओं की बढ़ गई है। ऐसे ही और भर्तियों से रिलेटेड भी अगर आप अपडेट पाना चाहते हैं या क्या आपको लगता है ये प्रोसेस सही है, तो कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिएगा। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।